Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं Bsc mathematics and physics related video lectures. इस वीडियो में बात कर रहे हैं हम यहाँ पे Discrete Mathematics के टॉपिक के बारे में। इसमें हम यहाँ पे previous year question Graph Theory से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको हम यहाँ पे पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो वन बाय वन सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, वीडियो पूरा देखें। इससे Graph Theory से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं उसका हमने प्लेलिस्ट बना रखा है, आई टैब पे क्लिक करके या फिर लिंक उनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ जाके आप वो सारे वीडियोस देख सकते हैं। इस वीडियो में पर्टिकुलरली जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए सारे क्वेश्चंस उनको डिस्कस करेंगे। अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट यहीं से क्लियर हो जाता है। मैं वन बाय वन उसी टाइप से यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। बात करते हैं यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन नंबर वन के बारे में। बेसिकली हम फर्स्ट जो है वो टू मार्क्स के जो क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन से हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो question one, number one says that define the complete bipartite graph. Complete bipartite जो ग्राफ होता है, uh, हिंदी में पूर्ण द्विखंडी ग्राफ इसको कहा जाता है। क्या मीनिंग होता है इसका? The definition है कि if the vertex V of the graph G can be partitioned into two non-empty disjoint subsets. Basically अगर मैं V को अगर दो डिसजॉइंट सबसेट्स में डिवाइड कर देता हूं X and Y, such that such a way in that, uh, uh, like, uh, each edge of G has, uh, one end in X. Basically यहाँ पर अगर मैं ऐसा कह देता हूँ डिसजॉइंट सबसेट में कंसिडर कर देता हूँ, एक तो पहले ये चीज़ ध्यान होनी चाहिए कि डिसजॉइंट का मतलब क्या होता है। डिसजॉइंट का मतलब यहाँ पे ये होता है एक भी एलिमेंट उनका कॉमन नहीं होना चाहिए, उसको आप कहते हैं डिसजॉइंट। ओके, तो ऐसे जो सेट्स होते हैं उनको हम यहाँ पे कहते हैं डिसजॉइंट। अब यहाँ पे मेन चीज ये होती है कि जब हम बात कर रहे हैं कंप्लीट बाइपार्टाइट की, तो पहले बाइपार्टाइट पता होना चाहिए, तब हम कंप्लीट में जा पाएंगे। तो क्या हो जाएगा, बाइपार्टाइट में हम बात करते हैं कि वी जो होता है उसके अंदर क्या होता है। अगर मैं यहाँ पे जी एक ऐसा ग्राफ ले लेता हूँ जिसके अंदर वी, ई और ये है, तो we one मैं कंसिडर कर लेता हूँ कि V one and V three ऐसा ले लेता हूँ, ठीक है। वी जो सेट है उसके अंदर uh, तीन है ऐसे, we one, we to चार ले लो, V three, V four and V five. चलो, तो ये जो सेट है इसके अंदर कह रहा है अगर मैं इसको डिसजॉइंट में कंसिडर कर लेता हूँ तो एक मैंने सेट यहाँ से we one ले लिया, बेसिकली आप इसको एक्स कह सकते हैं, ठीक है। एक मैंने यहाँ से we to आ गया, V two, V four, V five, इसको आप वाई कह दो। तो ये कह रहा है कि यहाँ पे each edge of G has one end in X and one end in Y. एक एंड इधर होना चाहिए, यानी कि एक we one से कनेक्टेड होना चाहिए तो दूसरा we to से कनेक्टेड होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करता हूं तो ये हो जाएगा we one, यहां से ये हो जाएगा we to, we to, ये एक एंड हो गया, दूसरा एंड हो गया। आप इसको ऐसे बना सकते हैं, ये we four है।
ये V5 है, ये V3 है। इसका मतलब क्या हुआ? V3 तो इसका एलिमेंट है, इसका एक एंड दूसरे वाले में कनेक्टेड है, इसका भी एक एंड दूसरे वाले में कनेक्टेड है। तो ऐसे आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे इसको बिल्कुल इजीली सॉल्व कर सकते हैं। This is the question number first. Okay, now अब बढ़ते हैं क्वेश्चन, सॉरी कंप्लीट, ओके आगे कंप्लीट बाइपार्टाइट बताना है। अब बात करते हैं कंप्लीट बाइपार्टाइट ग्राफ के बारे में। तो कंप्लीट बाइपार्टाइट ग्राफ क्या होता है? ये तो बाइपार्टाइट हो गया। अब कंप्लीट बाइपार्टाइट कहता है कि इन एवरी वर्टेक्स, यहाँ पे तो क्या हो गया, V1 V2 V1 V2 connected हो गया, ये एक अलग ग्राफ बन गया यहाँ पे। अब कंप्लीट में सारे एक दूसरे कनेक्टेड होने, ईच एंड एवरी एक दूसरे से आपस में कनेक्टेड होने चाहिए, तो वो कंप्लीट हो गया। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ V1 V2 V3 V4 V5, तो ये उसी सेट का हमने ऐसा बना दिया, ठीक है। तो ये हो गया V1 V2, ये ऐसा कर लो V3 V4 और ये वाला हो जाएगा V5। सारे एलिमेंट एक दूसरे से कनेक्टेड। और दूसरा ये भी है उसके अंदर कि यहाँ पे जो आप कंप्लीट बाइपार्टाइट ग्राफ बना रहे हो उसके अंदर V1 जो है वो दूसरे वाले के साथ में V2 से भी कनेक्टेड है, V4 से भी कनेक्टेड है, वो V3 से कनेक्टेड नहीं है, वापस V5 से कनेक्टेड है। ये सारे तीनों जो एलिमेंट्स हैं, तीनों जो वर्टेक्सेस है वो दूसरे सेट के वर्टेक्स है। This is complete bipartite graph और इसको के एम एन से नाम दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये बना रहा हूँ यहाँ पे, तो इसमें क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये V1 हो जाएगा, V2, V3, V4। मान लो ये दोनों जो है वो दूसरे सेट्स के एलिमेंट है, तो एक जो है वो दो से कनेक्टेड हो रहा है दूसरे वाले दो से, तो क्या हो जाएगा, ये टू टू हो जाएगा। अगर मैं इसकी बात करता हूं तो एक जो है के एम जो है वो यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक्स के एलिमेंट को। एक्स के कितने एलिमेंट है यहाँ पे, दो एलिमेंट है, और वाई के कितना एलिमेंट है, तीन एलिमेंट है। ये देखो यहाँ पे लिख रखा है हमने वाई के तीन एलिमेंट है, तो ये टू थ्री हो जाएगा। यहाँ पे हमने दो जो है वो एक्स के लिए रखे हैं, दो जो है वो वाई के लिए रखे हैं, तो ये के टू टू हो जाएगा। This is the basically representation of the complete bipartite graph. Now come to the question number two. Question number two में हम बात कर रहे हैं what is the difference between the planar and non planar graph. Planar और नॉन प्लेनर में क्या डिफरेंस हो गया, सीधा समय से समझ सकता है कि ये जो आपको आपके सामने दो ग्राफ दिख रहे हैं, ये प्लेनर है, ये नॉन प्लेनर है। कैसे, graph A is planar since no link overlap with another. एक किसी भी ये एक लिंक अनदर नहीं, किसी को कट नहीं कर रहा। अगर ये इसको कनेक्ट करेंगे यहाँ पे ओवरलैपिंग कर गया, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे क्या हो रहा है, ओवरलैपिंग हो रही है, ग्राफ बी के अंदर ओवरलैपिंग हो रही है, तो ये प्लेनर और ये non planar. Many links are overlapping also. The links of graph B can not be, यहाँ पर हम बात करते हैं रिकॉन्फिगर्ड, इसको reconfigured in manner of that would like it planar. इसको प्लेनर में कन्वर्ट करने के लिए कॉन्फ़िगर भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, बेसिकली हम इसको uh, जो है वो कन्वर्ट भी नहीं कर सकते, तो वो सारे नॉन प्लेनर होता है और ये प्लेनर होता है। आपको समझ में आ गया होगा इसके अंदर लिंक ओवर लिंक नहीं होता है, ठीक है। अब अगर आप इसको यहाँ से कनेक्ट कर देंगे ना तो ये प्लेनर हो जाएगा, बट अगर इसको, अगर वो किसी से भी अगर इंटरसेक्ट कर गया, कट गया, उसमें लाइक ओवरलैप हो गया, फॉर एग्जांपल दिस, ये सारे ओवरलैप हो रहे हैं, तो इन ओवरलैप की वजह से ये नॉन प्लेनर हो जाता है और ये क्या हो जाता है, प्लेनर हो जाता है। This is very simple. Now come to the question number three. अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, define finite and infinite graph.
फाइनाइट का मतलब मल्टीग्राफ, एक ये मल्टीग्राफ है, फाइनाइट इनफाइनाइट मल्टीग्राफ। मल्टीग्राफ मतलब क्या होता है? मल्टीग्राफ में देखो यहाँ पर हम बात करते हैं मल्टीपल एजेस इस टाइप्स के होते हैं, मल्टीपल एजेस आपको मिल सकते हैं, ठीक है, बट उसमें लूप नहीं होना चाहिए। तो मल्टीग्राफ एक ऐसा है मल्टीग्राफ जिसमें finite number of vertex as well as finite number of edge, सारे फाइनाइट नंबर्स होने चाहिए, और अगर फाइनाइट नहीं होता है तो वो इनफाइनाइट हो जाएगा। So this is the finite and infinite graph, very easy. Okay, now come to the question number four, and अब से यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं क्वेश्चन सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन, इसमें हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे आपको एक थ्योरम पूछी जाती है और ये बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। यहाँ पे theorem basically prove that the number of vertices of odd degree, odd degree के जितने वर्टेक्स होते हैं in a graph is always even, वो सारे इवन होते हैं। बात करते हैं इसके प्रूफ के बारे में। तो सबसे पहले तो इसका प्रूफ समझने से पहले ग्राफ का थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, तो आप हमारे प्रीवियस वीडियोस को देख सकते हैं ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। Let G is equals to V E be a graph, इस टाइप से ग्राफ को डिनोट करते हैं। ये ग्राफ है इन विच, यहाँ पे इन विच जो V है that is the set of vertex and E जो है that is the set of edge. Now हम क्या जानते हैं, we know that एक थ्योरम और होता है, आपको ध्यान रखना है उसके स्टेटमेंट के बारे में। समीशन ऑफ डिग्री, डिग्री का बेसिकली मीनिंग मैं आपको बता दूं। मान लो ये यहाँ पे के या फिर एक ले लो we one कोई ग्राफ, we one ले लो कोई वर्टेक्स जो कि आगे जाके मान लो तीन से कनेक्ट होता है, we to और ये ऐसे, ठीक है, ये मान लो मैंने कोई ग्राफ बनाया ऐसा V three, V four, V five. V one की डिग्री अगर मुझे निकालनी है तो बेसिकली डिग्री ऑफ we one जो होगा उसका मतलब हो जाएगा वन टू थ्री, वो डायरेक्टली तीन से कनेक्ट कर रहा है, इसका मतलब डिग्री तीन हो जाएगा। अगर यहाँ पे जितने भी वर्टेक्स हैं उन सब की डिग्री को अगर मैं ऐड कर देता हूं और उसका जो रिजल्ट आएगा हमेशा उनके एजेस, नंबर ऑफ एजेस जो होंगे उनके ट्वाइस होगा। तो ये कितना हो जाएगा, वन, इसको ले लो यहाँ पे, ये ई वन, ये E two, this is E three, E four, E five, E six, E seven. तो यहाँ पे ई सेवन मतलब यहाँ पे अगर आप इसका डिग्री, सारे वर्टेक्सेस की डिग्री का सम करेंगे तो टू इंटू सेवन आपको फोर्टीन मिलेगा, आप कर सकते हैं। इसकी बात करेंगे तो यहाँ से ये टू आ जाएगा, इसकी बात करेंगे तो ये वन और ये टू हो जाएगा और ये थ्री हो जाएगा, इसकी बात करेंगे तो वन टू हो जाएगा, इसमें वापस वन टू हो जाएगा। सबको ऐड करोगे तो आपको फोर्टीन मिलेगा। तो ये एक रिजल्ट होता है और ये बेसिकली टू का मल्टीपल है, इसका मतलब ये इवन है। ऐसा है, ये इवन है, टू का मल्टीपल है, इसलिए हमें क्या प्रूव करना है कि number of vertices of odd degree कैसे होंगे, इवन होंगे। ऑड डिग्री के जितने भी वर्टेक्स होंगे वो सारे इवन होंगे। यानी कि अगर मैं बात करता हूँ ऑड डिग्री के नंबर ऑफ वर्टेक्सेस, यानी कि अगर मैं जैसे थ्री ऑड हो गया तो ये भी एक हो गया, मतलब ऐसे ऑड डिग्री के जितने वर्टेक्स होंगे वो सारे इवन होंगे। जैसे ऑड डिग्री की अगर मैं बात करता हूँ वन थ्री फाइव या सेवन के जितने भी डिग्री के वर्टेक्स होंगे उनके नंबर्स चार दो हैं, ऐसे होंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं जब v1 जो है उसको हम लेट कर लेते हैं, let v1 is the even, v1 is the, uh, like, uh, even degree element, v1 is the vertex with, this is the set of vertex with even degree, ऐसा हमने कंसिडर कर लिया। This is the set of vertex with even degree, जिनका इवन डिग्री है उनको हमने v1 सेट के अंदर रख दिया। एंड v2 हमने बात किया यहाँ पे set of vertex with odd degree, ठीक है, यहाँ पे हमने ऑड डिग्री की बात कर ली है। तो अब क्या होगा, सारे को हम ऐड करेंगे ना, हमारे पास में थ्योरम है, सबको हम ऐड कर लेंगे। तो ऐसे वर्टेक्सेस जब हम ले रहे हैं v belongs to v1, मतलब वो इवन वाले सारे हैं। सिमिलरली क्या हो जाएगा, v belongs to v2, मतलब सारे ऑड वाले हैं। हमें प्रूफ करना है कि ये जो है ये इवन होगा एंड वो टोटल किसके इक्वल होगा, e के इक्वल होगा। अब देखो ये वाला पूरा इवन है, ये वाला इवन है, क्योंकि टू का मल्टीपल है इसलिए ये इवन है, और ये v1 जो है वो सेट क्या है, इवन सेट ऑफ, मतलब क्या हो जाएगा element, this is the set of, basically v1 is the set of even degree vertex, then the sum of, sum of even numbers is even. Even number का सम हमेशा इवन होता है, हम जानते हैं। इधर वापस ये टू का मल्टीपल है, इसका मतलब ये तो इवन है ही है। ये जो होगा इसे इवन होना पड़ेगा, क्योंकि हम जानते हैं we know that, we know that even plus even, देखो एक सेट, एक हमारे पास में आप ऐसा समझ लो, देखो इधर इवन है, इधर भी इवन है, तो यहाँ पर भी इवन होना पड़ेगा, इसको भी क्या होना पड़ेगा, इवन होना पड़ेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि इवन का सम ही इवन होता है, या फिर ऑड ऑड होता है तब तो आप कह सकते हैं ऑड प्लस ऑड इवन हो जाता, लेकिन ऑड इवन या इवन ऑड तो इवन नहीं होता ना, तो even even sum sum is equals to sum, even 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 होता, विषम अगर वहाँ जाता ऑड आ जाता तो वो नहीं होता। इट मीन्स हमें इसको इवन होना, इसको हमें इवन करना पड़ेगा। तो summation degree of vertex and v belongs to v2, v v2 से बिलोंग कर रहे हैं, should be even, should be even, but, uh, even then there should be इट एक सेकंड, यहाँ, हाँ, यहाँ से लिख सकते हैं there should be number of element. जब ये खुद ऑड है तो नंबर ऑफ एलिमेंट कैसे होने चाहिए उसके अंदर? इवन होने चाहिए। इवन इवन का सम वापस क्या हो जाएगा? बस अगर मैं ऑड ऑड नंबर की बात करता हूँ, अगर देखो दो ऑड नंबर को मैंने ऐड किया तो इवन आता है, ऐसे अगर मैंने तीन ऑड नंबर को ऐड कर दिया तो क्या आएगा? सारे ऑड ऑड का भी यही आ जाएगा। क्या होना चाहिए वहाँ पे भी, यहाँ पे क्या होना चाहिए, इसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हैं वो कैसे होने चाहिए। नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर मैं बात करता हूँ, जैसे देखो one plus three plus five तो नाइन हो गया, ठीक है, सॉरी नाइन, नाइन नहीं, हाँ नाइन हो गया, four, four plus nine, but one plus three मैंने किया तो फोर है, तो ये तो ऑड है, इवन है, ये ऑड है। सिमिलरली one plus three plus five plus seven कर रहा हूँ तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ से नाइन, नाइन, ये हो जाएगा, यहाँ पे देखो, लाइक ये भी वापस ऑड आएगा ना, नहीं सॉरी इवन आएगा, ठीक है, ये हो गया नाइन प्लस सिक्सटीन हो जाएगा, ये तो नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन। तो क्या हो रहा है आपके पास में ऑड नंबर का भी अगर समीशन इवन नंबर में हो रहा है, चार ऑड नंबर को जोड़ोगे तो ऑड इवन मिलेगा, अगर आपने तीन ऑड नंबर को जोड़ दिया तो आपको वापस ऑड मिल जाएगा। It means the number of, it means, uh, there should be number of element, there should be number of element even, number of element भी इवन होना चाहिए इसको इवन होने के लिए। तो ये क्या हो जाएगा, हम क्या कह रहे हैं कि वर्टेक्सेस जो होंगे इसके अंदर वो कैसे होने चाहिए, इवन होने चाहिए। प्रूफ हो गया इससे, वर्टेक्सेस उसके अंदर इवन होने चाहिए, तभी आपको ऑड डिग्री वाले वर्टेक्स सारे वो इवन मिल जाएँगे, क्योंकि हमें इस वाले कंडीशन को फुलफिल करना है। ये तभी फुलफिल होगा जब इसके अंदर प्रेजेंट जितने भी we to हैं ये सारे we to कैसे होने चाहिए, इवन होने चाहिए। यहाँ पे Like the cardinality of, uh, V two की अगर मैं बात करता हूँ तो we to की कार्डिनलिटी जो है वो इवन हो जाएगी, इवन नंबर ऑफ एलिमेंट इसका ऑर्डर हो जाएगा। This is all about this. Now come to the question number four. Question number four में हम बात कर रहे हैं, I think this is a question number three and question number four, fifth है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तर्ज पे बहुत सारे क्वेश्चन गारंटी एंड स्टेप पे पूछे जाते हैं, फिक्स है। कॉन्सेप्ट क्या है बता देता हूँ। कॉन्सेप्ट इज इज दैट यहाँ पर आपको प्रूव करना है कि इट इज आइसोमॉर्फिक। आइसोमॉर्फिक का मतलब आप दो तरीके से प्रूव कर सकते हैं। एक तो ये कि अगर आपके पास में वर्टेक्स v1 v2 से कनेक्टेड है, वर्टेक्स v1 v4 से कनेक्टेड है, तो इधर का भी वर्टेक्स v1 v2 से कनेक्टेड होगा और v4 से कनेक्टेड होगा। वर्टेक्स v1 का v3 से भी कनेक्ट है तो v1 का v3 से कनेक्ट होगा। दो अप्रोच से, तीन अप्रोच, बेसिकली तीन अप्रोच से आप इसको प्रूव कर सकते हैं। एक तो डिग्री के कॉन्सेप्ट से प्रूव कर सकते हैं, एक कॉरस्पॉन्डिंग एजेस के फॉर्म में प्रूव कर सकते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग वर्टेक्सेस के फॉर्म में प्रूव, प्रूव कर सकते हैं। अब हमें इसे प्रूव करना है आइसोमॉर्फिक, सॉल्यूशन करेंगे इसका। तो यहाँ पर हम ग्रुप जी वन की बात करेंगे तो जी वन में क्या हो रहा है, कॉरस्पॉन्डिंग एजेस जो है, पहले वर्टेक्स की बात करते थे, तो वर्टेक्स we one जो है वो कनेक्टेड है we to से, इधर हम जी वन लिख देंगे, इधर हम जी टू की बात करेंगे with respect to vertex. V one V two से कनेक्टेड है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं वी वन डैश जो है वो वी टू डैश से कनेक्टेड है। Similarly V one dash is again connected to V four and V four is connected to V one. Again आप यहाँ पे अगर देखते हैं तो वी वन डैश भी वी फोर डैश से कनेक्टेड है, ये भी वी फोर डैश से कनेक्टेड हो जाएगा। यहाँ पे आप देखें कि वी वन जो है वो वी थ्री से भी कनेक्टेड है, एक अलग से जो ये साइड आ रही है इससे। और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो वी वन डैश जो है वो वी थ्री डैश से कनेक्टेड है। वी थ्री जो है या वी टू कह लेते हैं, चलो वी टू लिख देते हैं। वी टू, अब ऐसा नहीं वी टू वी वन से, क्योंकि वो तो हमने यहाँ पे लिख दिया ना, उल्टा हो गया। वी वन, अब, अब आगे बात करेंगे V two V three connected है। यहाँ पे आप देखो ये वी टू और ये V three is also in connection, तो वी टू डैश और ये हो जाएगा यहाँ पे वी थ्री डैश। ये तो एक अप्रोच हो गया। और यहाँ पे अगेन हो जाएगा वी थ्री जो है वो वी फोर से कनेक्ट करता है, और इधर भी देखो ये वी थ्री वी फोर से कनेक्ट करता है, वी थ्री डैश जो है वो वी फोर से कनेक्ट करता है। अब in the basis of degree, इधर वी वन की डिग्री की बात करेंगे, डिग्री ऑफ वर्टेक्सेस, इधर इसकी डिग्री ऑफ वर्टेक्सेस की बात करेंगे वी डैश की। तो वी वन की डिग्री जो है यहाँ पे वो कितनी है, एक दो तीन, तीन से वो कनेक्ट हो रहा है, तो क्या हो जाएगा degree of V one, degree of V two, degree of V three and degree of V four. Similarly यहाँ पे भी degree of V one dash, degree of V two dash, degree of V three dash and degree of V four dash. इसकी जो डिग्री है यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे वी वन की डिग्री थ्री आ रही है, इधर वी वन की डिग्री एक दो तीन दोनों पे सेम आ रही है, इधर भी थ्री मिल रही है, इधर भी थ्री मिल रही है। फिर बात करते हैं वी टू की डिग्री के बारे में। V two one two three, V two भी वन टू थ्री में चल रहा है, इधर भी वी टू भी वन वन टू थ्री में चल रहा है, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री, इसकी भी डिग्री थ्री हो जाएगी। वी थ्री की डिग्री की बात करते हैं तो one two three, this is also in one two three, तो सबकी डिग्री सेम है भैया, यहाँ पे तीन तीन आएगा सबका आंसर, आप चेक कर सकते हैं। वी फोर भी तीन से कनेक्टेड है, यहाँ पे देख लो, इधर भी और इधर भी, तो डिग्री भी सबका सेम है। अब आप एजेस की भी बात कर सकते हैं, चलो एजेस में आपको दिया ना, आप एजेस के फॉर्म में देख लो, इधर ई, ई वन एज जो है वो V one corresponding V two से बिलोंग करती है, इधर भी ई वन एज जो है वो इससे, तो बेसिकली आप ऐसा भी लिख सकते हो, इसके आगे ये ई वन है तो ये ई वन डैश है, ये ई टू है तो ये ई टू डैश है, ये ई थ्री है तो ये ई थ्री डैश है। देख लो ई थ्री मतलब वी वन वी थ्री, ये वी वन वी थ्री, इधर वापस ये ई फोर है तो यहाँ पे ई फोर डैश है, इधर ये ई फाइव है तो यहाँ पर भी ये ई फाइव है, देख लो ई फाइव का है, ठीक है। ई सिक्स बेसिकली यहाँ पे वी फोर सिक्स।
अच्छा एक मैंने यहाँ पे छोड़ वी फोर जो है वो we to से भी कनेक्ट है तो इधर से भी V four dash V two से कनेक्ट करेगा और यहाँ पे ये वाला ई सिक्स हो जाएगा और ये वाला ई फाइव हो जाएगा, इधर भी ई फाइव डैश ये ई सिक्स हो जाएगा, ठीक। ऐसे देखो सारे जब सेम हो जाएँगे so we can say that G one जो है वो क्या हो जाएगा, G one is isomorphic to G two. ऐसा हम क्या कर सकते हैं, इसको प्रूव कर सकते हैं, very easy. Now come to the question number six. Question number six में अगेन आपको एक थ्योरम की बात की है, the number of edge in a simple graph G, simple graph की बात हो रही है, there is no loop and there is no multiple edges with n vertices and k connected component. K इसमें कनेक्टेड कंपोनेंट है, n यहाँ पे वर्टेक्स है, can be exceed, can not be exceed, यानी कि उन सब की वैल्यू इससे ज्यादा नहीं हो सकती। N minus k, n minus k plus one by two, बिल्कुल सिंपल है। के बारे में बात करते हैं यहाँ पे थ्योरम के बारे में। सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं कि let G be a graph with G be a graph with n number of vertex and k is the component. N number of vertex है मतलब n1, n2, n3 और nk तक जाएगा, या ni तक लिख दो। Basically n1 plus n2 plus n3 ni तक जाएगा और वो n के इक्वल होगा। We know that, हम क्या जानते हैं, for n vertex the maximum number of edge, n vertex के लिए मैक्सिमम नंबर ऑफ एज जो होता है के लिए फार्मूला होता है that is n n minus one upon two, where n is the number of vertex. Now हम यहाँ पे इसका यूज कर लेंगे फॉर एन आई वर्टेक्सेस, तो ये क्या हो जाएगा n I n I minus one upon two. ये समीशन अप्लाई कर लेंगे। समीशन कहाँ तक कहाँ, n I is equals to one to k, one by two बाहर आ जाएगा n I and N I minus one. अब यहाँ पे एक इनइक्वलिटी होता है, इनइक्वलिटी सेज that कि अगर मैं I is equals to one की बात करता हूँ, बेसिकली एक बार इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा summation I is equals to one to k and, uh, ये हो जाएगा n I square minus summation I is equals to one to k N I. Inequality says that कि अगर आपके पास में यहाँ पे n square minus n minus one अगर ऐसा होता है, एक सेकेंड एन स्क्वायर हाँ एक सेकेंड हाँ। Summation of n I n square जो होता है ना, वो बेसिकली लेस देन होता है n square minus k minus one two k minus one ये जो चीज़ है ना, वो इससे लेस देन होती है। तो हम क्या कर देंगे, इसकी ये एक इनइक्वलिटी होती है स्टैंडर्ड रिज़ल्ट होता है, आपको याद रखना पड़ेगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा एन स्क्वायर बेसिकली ये चीज़ जो है वो इससे लेस देन है तो हम क्या करते हैं, इसको लेस देन लिख देंगे। इनइक्वलिटी यहाँ तक तो इक्वल था तो हम लेस देन लिख देंगे तो वन बाई टू ये क्या हो जाएगा n square minus n minus one इसकी जगह लिख देंगे ना एन स्क्वायर इसकी जगह इसकी जगह ये लिख देंगे n square minus n two n minus k two n minus two k n minus one नहीं होगा सॉरी टू एन माइनस के होगा। तो ये क्या हो जाएगा टू एन माइनस के और आगे क्या हो जाएगा माइनस इसका मतलब क्या हो जाएगा समीशन एन वो हमने कहा लिखा इक्वेशन नंबर वन में। This is basically summation i is equals to one to k k तक जाएगा ये। के नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स है ना and that is n i is equals to n इन सब का समीशन एन है। ये तो हो जाएगा यहाँ पे एन और जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये लेस देन हो जाएगा, क्योंकि हमने इसकी जगह रिज़ल्ट यूज़ किया है तो ये लेस देन हो जाएगा और इसकी जगह आंसर आ जाएगा one by two n minus k and n minus k plus one इसको पूरा सिंपल मल्टीप्लाई करना भी पूरा सिंपल कर सकते हैं सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा। तो इस टाइप से आपके पास में ये वैल्यूज आ रहा है और ये इन सबसे ऑलवेज इधर वाला जो वैल्यू होगा इन सबसे ऑलवेज छोटा होगा, कभी भी इससे बड़ा नहीं होगा। तो दैट यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं it does not it does it does not exceed by ये जो इससे बड़ा कभी नहीं हो सकता it does not it does not कभी भी जो है वो n n minus like n minus k n minus k plus one से ये बड़ा नहीं हो सकता। तो ये इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, इसको प्रूव कर सकते हैं ओके आओ आगे बढ़ते हैं। It does not exceed by n minus k n minus k plus one तो ऐसे हम यहाँ पे इसको प्रूव कर लेंगे। नाउ आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पे question number think this is question number ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर एट है ना? नंबर सिक्स ओके नंबर ये हो जाएगा सेवन वही क्वेश्चन है सेम इस टाइप का क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है। कोई भी डिफरेंट आपको दे सकता है। अब वही क्या करना है, आपको कॉरस्पॉन्डिंग डिग्री चेक करनी है। आपको एक तो यहाँ पे जो है वर्टेक्स टू वर्टेक्स कनेक्शन देखना है और एक यहाँ पे आपको डिग्री चेक करना है, इससे रिलेटेड जो कंपोनेंट का एज है वो चेक करना है और ये दोनों क्या हो जाएगा प्रूफ करना है। ऑब्वियस बराबर ही होंगे तो आप इसको लिख सकते हैं प्रूफ करने के चक्कर में। क्या प्रूफ कर लो सीधा और वो लिख दो उसमें। इस टाइप से आप इसको यहाँ पे लिख सकते हैं। नाउ अब बात करते हैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाने के लिए बोला है आपसे क्वेश्चन नंबर एट में।
ग्राफ बनाना, इफ अगर आपके पास में ग्राफ इस टाइप का है तो उसका वर्टेक्स आपको निकालना और एक ग्राफ आपको यहाँ पे बनाना। ओके, बात करते हैं ग्राफ के बारे में, ग्राफ कैसे बनेगा इसका। ग्राफ में आपको दे क्या रखा है, सबसे पहले वी दे रखा है यहाँ पे, V one V two V three V का सेट है और एज दे रखा है, आपको बस इससे मतलब है। क्या कह रहा है आपको, सबसे पहले तो आपको कह रहा है कि वी वन जो है वो वी थ्री से कनेक्ट है। पहले देखो टोटल नंबर ऑफ कितना है, फाइव है, फिर सेवन है। ओके, तो यहाँ पे वी वन जो है वो मान लीजिए वी थ्री से कनेक्टेड है, वी वन वी थ्री से कनेक्टेड हो गया। ओके, तो V one connected with V three. फिर कह रहा है वी वन वी फोर से भी कनेक्टेड है, ठीक, इधर लिख दो वी वन वी फोर से कनेक्टेड है, ये ई वन हो जाएगा, ये ई टू हो जाएगा। अब क्या कह सकते हैं यहाँ पे, वी थ्री वी फोर से कनेक्टेड है, ओके, वी थ्री वी फोर से कनेक्टेड है, ये ई थ्री हो जाएगा। वी फोर वी थ्री से कनेक्टेड है, अगेन ये मल्टीपल हो जाएगा। वी फोर वापस वी थ्री से कनेक्टेड है तो ये मल्टीपल हो जाएगा, ये इस टाइप से, this is E four. Now आगे बढ़ते हैं, ई फाइव में कह रहा है वी वन वी थ्री से कनेक्टेड है, वी वन वी थ्री से कनेक्टेड है। वैसे ई वन ई टू तो सेम ही दे दिया ना इसने, फिर मतलब क्या रहा, ये वापस कह रहा है वी वन वी थ्री से कनेक्टेड है, तो इसमें वापस हम कह देंगे कि वी वन वापस वी थ्री से कनेक्ट है ना, यस ऑब्वियस, यहाँ पे भी आप मल्टीपल बना दो, चलो ये ई फाइव हो जाएगा। ओके, ई सिक्स की बात करते हैं, वी फोर वी फाइव से कनेक्टेड है, कोई वी फाइव है, मान लो ये यहाँ लिख दो, ये वी फाइव हो जाएगा, ये जो है वो ई सिक्स हो जाएगा। कैसे भी बना सकते हो। वी फोर वी टू से कनेक्टेड है, वी फोर जो है वो वी टू से, वी टू नहीं है तो आप यहाँ वी टू बना दो, वी फोर जो है वो वी टू से भी कनेक्टेड है तो ये वी टू हो जाएगा। तो इस टाइप का एक ग्राफ बना दिया तो ये इसका रिजल्ट हो गया, बस और कुछ नहीं करना। कैसा भी बनाओ, आप पे डिपेंड करता है कि उसको किस टाइप से बनाना, it is totally depend up you. Okay, तो ये बस इसका सिंपल सा ऐसा आप बना सकते हैं और ये यहाँ पे इसको आप लिख दीजिए E seven. Okay, now come to the next, बात करते हैं यहाँ पे आपको एक और थ्योरम के बारे में दिया है और उस थ्योरम के बारे में देखते हैं। Prove that the simple graph with n vertices is connected if it has more than n minus one, n minus two by two edges. इतने एजेस से ज्यादा एज होंगे तभी आप उन सबको कनेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल। तो क्या करेंगे, देखो कॉन्सेप्ट हमारे पास में ये होता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस कितने होते हैं। अगर मैं बात करता हूँ if let, let G be a graph and the number of vertex is n, then the maximum number of edge for this graph is given by, N minus one n n minus one upon two, this is the maximum number of. तो यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, कनेक्टेड करना है, मैक्सिमम ये चाहिएगा, the n vertex graph with maximal, maximum की बात हो रही है, with maximal number of edge that is still disconnected, अभी तक उसको कनेक्टेड नहीं माना है, स्टिल डिसकनेक्टेड। डिसकनेक्टेड का मतलब क्या हुआ, अभी तक हम बात कर रहे हैं उसके अंदर जो कंपोनेंट है टोटल के एन माइनस वन है, डिसकनेक्टेड है, तो उसको कंप्लीट कनेक्टेड ग्राफ बनाने के लिए हम क्या कर देंगे, यहाँ से जो वर्टेक्सेस होंगे मैक्सिमम तो आपके पास में एन एन माइनस वन हो गया अपॉन टू, तो क्या करेंगे एन को एन माइनस वन से रिप्लेस कर देंगे। जब एन को कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूव करने की बात कर रहे हैं, एन को एन माइनस वन से रिप्लेस कर देंगे तो ये हो जाएगा एन माइनस वन, ये हो जाएगा n minus two upon two, अभी तक बराबर है। नाउ अगर मैं इसमें ऑन एडिंग, अगर हम इसमें कुछ ऐड कर देते हैं, on adding, uh, any possible edge, कोई भी एक पॉसिबल एज को हम इसमें ऐड कर देते हैं, any possible edge must connected, जो कि कनेक्टेड होनी चाहिए द ग्राफ, तो, uh, द मिनिमम नंबर तो आएगा आपके पास में ऑफ द एज, इसमें कुछ ऐड कर देते हैं अपन, जैसे n minus one n minus two upon two है, प्लस वन यहाँ पे मैं, मैं ऐड कर देंगे, तो ये प्लस वन ऐड करने पे that is also greater than n minus one, ये जो है वो n minus one n minus two upon two से ग्रेटर देन होगा, ये हमेशा इससे बड़ा होगा, एन जहाँ वर्टेक्स के नंबर हो जाएँगे, तो जब आप इसमें कुछ भी पॉसिबल नंबर ऑफ एज को एक्स्ट्रा ऐड करेंगे तो वो ऑलवेज इससे बड़ा होगा। और आपको प्रूफ क्या करना है, यही तो प्रूफ करना है, मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस आपको इतने चाहिए होंगे, मैक्सिमम नंबर एजेस इतने चाहिए होंगे, इससे ज़्यादा अगर आप कर देंगे तो वो बेसिकली सिंपली कनेक्टेड नहीं रहेगा, फिर, फिर उसमें मल्टीपल आपको वहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो ऐसे हम यहाँ पे इसको बिल्कुल इजीली प्रूफ कर सकते हैं। आप वापस क्वेश्चन की लाइन को यहाँ लिख दीजिए। तो ये जो है वो एक थ्योरम थी, यहाँ पे हमने पूरा डिस्कस किया था। अब हम बात करते हैं यहाँ पे, ये क्वेश्चन जो है वो 10 मार्क्स में गारंटी है, पूछा जाता है, फिक्स है, 10 मार्क्स का क्वेश्चन है, फिक्स क्वेश्चन है। जो इसका डिस्कात्रा जो मेथड है, डिस्काट्रा मेथड और जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फाइंड करने के लिए, कैसे फाइंड करते हैं इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना रखा है, बट मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट इसके अंदर बता दूंगा किस टाइप से हम इसको फाइंड करते हैं। तीन से चार क्वेश्चन इसके अंदर हैं दिए रखे दे रखे, हम दो क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करेंगे ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो फर्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन के बारे में। Find the like smallest distance by using Dijkstra method. तो उसका मेथड का हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो उसमें क्या होता है कि आपको एक, एक सिस्टमेटिक तरीके से चलना पड़ता है। तो बात करते हैं सिस्टमेटिक तरीके से कैसे चलेंगे। अगर मैं यहाँ पे इस ग्राफ की बात करता हूँ तो पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, जितने वर्टेक्सेस लिखे उन सबको लिख दो। A B C D E F G H I, सारे लिखे हैं उनको हमने लिख दिया। ओके, अब क्या करना है, अब हम यहाँ पे जहाँ से स्टार्ट हो रहा है इनिशियल, हम यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ तक जा रहा है, तो जहाँ है वहाँ से डिस्टेंस को आप जीरो कंसिडर कर लीजिए और उसको फिक्स कर दीजिए। इस टाइप से फिक्स करना होता है। अब बाकी इन सब के आपके डिस्टेंसेस जो है वो इनफाइनाइट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ से हम इन सब तक अभी नहीं जा सकते। अब देखो ये इन सब के कॉस्ट है बेसिकली फोर एट सेवन, यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए फोर होगा, यहाँ से यहाँ तक एट होगा, तो मिनिमम ये होगा। आपको ऑलवेज मिनिमम चेक करना। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट। अगर मैं बात करता हूँ जीरो तो चलो फिक्स हो गया, मुझे ए टू बी जाना है तो फोर कॉस्ट आएगा, ए टू एच जाना है तो एट कॉस्ट आएगा। मिनिमम कौन है इनमें से, ये है। मैं ए से और कहीं नहीं जा सकता तो उन सब के लिए इनफाइनाइट आ जाएगा। ए से मैं और कहीं नहीं जा सकता, उन सब में इनफाइनाइट आ जाएगा। फिक्स हो गया ये, इसको कर लेंगे tick mark. Again zero fix हो गया, फोर फिक्स हो गया। एच के बारे में बात करते हैं। मेरे पास में यहाँ पे बी आ गया है अभी, मतलब बी के थ्रू मैं कहीं और जा सकता हूँ। कहाँ जा सकते हैं बी के थ्रू? एच जा सकते हैं। बी के थ्रू अगर मैं एच की तरफ जाऊंगा तो इलेवन प्लस फोर फिफ्टीन आ रहा है, लेकिन मैं ए से भी तो एच जा सकता हूँ, तो मिनिमम तो यही है ना। ए से तो एच जाने के लिए अभी भी एट ही मिनिमम रहेगा। मुझे सी तक जाना है, बी से मैं सी जा सकता हूँ वाया दिस पाथ. सी तक अगर जाना है तो सी तक जाने के लिए कॉस्ट लगेगा एट प्लस फोर, बेसिकली यहाँ पर आ जाएगा ट्वेल्व, ये ट्वेल्व हो जाएगा। अब इस बी के थ्रू मैं और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि सी मेरे पास अभी है नहीं। बी से आगे बढ़ने के लिए सी को पास करना पड़ेगा। सी के थ्रू मैं बहुत सारी जगह जा सकता हूँ, आई जा सकता हूँ, एफ जा सकता हूँ, डी जा सकता हूँ, बट अभी हमारे पास में ओनली बी कंफर्म है। इन दोनों में से मिनिमम जो होगा वो एच हो जाएगा। तो अभी हमारे पास में एक और रास्ता ओपन हो गया एच तक। ये मिनिमम नहीं, मिनिमम देखना आपको। ये infinite infinite infinite, this is also infinite and ये भी इनफाइनाइट, क्योंकि हम यहाँ से जा ही नहीं सकते, आई तक उन तक नहीं पहुंच सकते, उन सबको इनफाइनाइट लिख देंगे। अब देखो यहाँ पे ये जीरो कंफर्म हो गया, फोर कंफर्म हो गया, इसको ना यहाँ पे टिक लगाएंगे, ये एट कंफर्म हो गया, अब हमें बात करना है, मतलब अब मैं हमारे पास में A B and H confirm हो गया। अब ए बी एच से हम आगे कैसे जाएंगे उसके बारे में सोचना है। तो देखो यहाँ पे ए बी के थ्रू मैं जाना चाहता हूँ सी, ए बी के थ्रू मैं सी तक जाऊंगा तो वही ट्वेल्व आएगा, लेकिन एच के थ्रू मैं सी तक जा नहीं सकता, बीच में आई है, तो यहाँ पर तो ट्वेल्व ही लिखना पड़ेगा आपको। चलो डी तक जाते हैं, डी तो यहाँ पर है तो जा ही नहीं सकते, तो इन्फाइनाइट हो जाएगा। ई यहाँ पर है, इन्फाइनाइट हो जाएगा। एफ तक भी नहीं पहुंच सकते क्योंकि जी पहुंचना पड़ेगा पहले। जी तक हम जा सकते हैं, यहाँ से अगर मैं चलूंगा जी तक तो नाइन कॉस्ट आएगा और कहीं से मैं जी तक जा नहीं सकता। तो इनमें सबसे मिनिमम, अच्छा आई की बात करते हैं, एच से आई तक जा सकता हूं मैं। एच से अगर मैं आई जाऊंगा तो एट प्लस सेवन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, तो ये फिफ्टीन हो जाएगा। बट मिनिमम इनमें से यही है, ये फिक्स हो जाएगा यहाँ पे। अगेन नाइन वाला पाथ, यानी कि ये जो यहाँ से यहाँ तक वाला पाथ है ये फिक्स हो गया। मतलब हमारे पास में जी भी एक और आ गया, ए बी जी और एच, इनसे अब अब और हमें जाना है आगे। अगेन अगर मैं सी तक पहुंचना चाहता हूं, आई अभी तक क्लियर नहीं है, जी अभी तक मिला है लेकिन एफ नहीं मिला है, तो एक तो आई सी तक पहुंचने का ये पाथ हो सकता है, एक ये पाथ हो सकता है और एक ये पाथ हो सकता है, या फिर ये ऐसे करके ऐसे जाओ, ऐसे करके ऐसे जाएंगे तो यार ये तो एट और eight sixteen plus ten twenty six और ट्वेंटी सेवन बहुत बड़ा हो जाएगा। उससे अच्छा तो हम एट प्लस एट फोर से चल लेते हैं ना, ठीक है। बट अब बात करते हैं हम यहाँ पे, अगेन हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, चलो देखो जीरो फिक्स है, फोर फिक्स है, इधर से नाइन फिक्स हो गया, एट फिक्स हो गया, ए बी जी एच। तो मैं ए एच जी से एफ की तरफ जा सकता हूं और जी से आई की तरफ जा सकता हूं। बेसिकली पहले आई, आई की तरफ चलते हैं, एक एक को देखना है यहाँ। एट प्लस सेवन फिफ्टीन हो रहा है, ये तो कौन सा पाथ है, ये वाला। अब अगर मैं ऐसे जाऊंगा तो भी इधर एट, ये सिक्स प्लस वन सेवन और एट फिफ्टीन आ रहा है, एक ही बात है। तो आई तक जाने के लिए अभी भी आपके पास में फिफ्टीन, आप कोई भी पाथ चूज कर सकते हैं, इसका आंसर तो फिफ्टीन ही मिलेगा। सी तक जाना है मुझे, मैं ए एच जी से सी जा नहीं सकता, यहाँ पे आई बीच में है, तो मुझे बी के थ्रू ही सी जाना पड़ेगा, तो उसका आंसर ट्वेल्व ही आएगा। डी तक अभी हम जा ही नहीं सकते तो इन्फाइनाइट लिख दो, ई तक भी नहीं जा सकते लेकिन एफ तक पहुंच सकते। एफ तक पहुंचने का तरीका एक ये हो सकता है, लेकिन यहाँ पे सी अभी हमारे पास में है ही नहीं तो हम बात ही नहीं करेंगे उस चीज़ की। कैसे जाएंगे, ऐसे जाएंगे एफ तक, तो ये हो जाएगा eight plus two ten, eight plus two ten plus one eleven, ये इलेवन आ जाएगा। अब इन सब में मिनिमम इलेवन है तो यहाँ पे इसको कर देंगे फिक्स, मतलब अब हमारे पास में एफ भी आ गया।
तो ज़ीरो कंफर्म हो गया, मतलब बी कंफर्म हो गया फोर पे, एफ़ कंफर्म हो गया इलेवन पे, जी कंफर्म हो गया नाइन पे, एच कंफर्म हो गया एट पे, लेकिन अभी भी इन सब के बारे में प्रॉब्लम है। एफ़ से अगर मैं बात करता हूँ सी तक जाने की, बेसिकली सी तक यहाँ तक तो ट्वेल्व है ही है, बट एफ़ से सी जाऊँगा तो नाइन प्लस टू यहाँ पे eleven, eleven plus four fifteen, अच्छा तो मैं ट्वेल्व से चला जाऊँगा ना, तो यहाँ पर तो ट्वेल्व ही आएगा। चलो ठीक है, डी तक पहुँचना है मुझे, अभी भी डी तक हम जा सकते हैं ऐसे या ऐसे, ऐसे जाएँगे डी तक। अब कितना हो जाएगा, fourteen plus one fifteen plus ten twenty five. D तक पहुँचने के लिए ट्वेंटी फाइव की कॉस्ट लगेगी। यस ऑफ कोर्स जा सकता है डी तक, लेकिन उसका कॉस्ट आएगा ट्वेंटी फाइव। ई तक पहुँचना है मुझे, पहुँच सकते हैं, टेन प्लस वन इलेवन और टेन ट्वेंटी वन, ठीक है, ई तक पहुँचना है। एफ हमारा कंफर्म है, ट्वेंटी वन हो जाएगा, कितना हो जाएगा, eight plus one twenty one आ जाएगा। बट स्टिल इन सब में से मिनिमम ये है तो ये हो जाएगा फिक्स। मतलब अब हमारे पास में ए फिक्स हो गया, बी फिक्स हो गया, सी भी फिक्स हो गया है, एफ भी फिक्स हो गया है, जी नाइन पर फिक्स है, एट सॉरी एच एट पर फिक्स है, I D E अभी तक फिक्स नहीं है। चलो आई आई पे चलने की कोशिश करते हैं। अच्छा इसमें आई कितना आएगा, अच्छा इसमें भी हमने नहीं देखा, बेसिकली इसमें भी आपको फिफ्टीन ही मिनिमम मिलना है आई आई भी। नाउ अब बात करते हैं, यहाँ पे आपको पहुँचना है अब डी तक। सी कंफर्म हो गया, बी भी कंफर्म हो गया, तो अब चलते हैं डी तक। कितना हो जाएगा, eight plus four twelve plus seven nine, nineteen. D तक जाने के लिए नाइनटीन, और अगर मैं इधर से जाऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा यार, ये कितना हो जाएगा टेन फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव, तो नाइनटीन वाला शॉर्टेस्ट रहेगा, नाइनटीन शॉर्टेस्ट रहेगा डी तक जाने के लिए, डी तक जाने के लिए नाइनटीन। अब मुझे ई तक जाना है तो ई तक तो मैं ऐसे ही जा सकता हूँ, और तो कोई रास्ता ही नहीं है। ई तक पहुँचने का तो अभी भी ट्वेंटी वन ही है, तो क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। आई तक जाना है, आई तक जाने के लिए वापस या तो ये फिफ्टीन या ये, या फिर ऐसे आओ टेन फोर्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, तो ये वाला शॉर्ट रहेगा। A B C via B C अगर आप चलेंगे कितना आएगा, फोर्टीन ही आएगा, तो ये फोर्टीन हो जाएगा। फिर मिनिमम फोर्टीन है, आई कंफर्म हो गया है, तो ज़ीरो फोर ट्वेल्व नाइनटीन छोड़ो ये, इसको मत, ये फिक्स नहीं हुआ है, फिक्स कौन हुआ है यहाँ से, फिक्स हुआ है ये, तो यहाँ से वापस इलेवन फिक्स हो गया, नाइन एट एंड फोर्टीन, मतलब यहाँ से आपको A B F G H I, A B C F G H I मिल गए हैं। डी तक जाना है, तो ये रास्ता कैसा रहेगा? Eight plus four again D तक जाएँगे तो आपको वही ट्वेंटी फाइव मिलेगा, लेकिन अब हमारा डी तक एक सेकेंड, डी तक ये नाइनटीन कैसा आ गया? हाँ नाइनटीन ही तो आएगा, सॉरी नाइनटीन ही आएगा। तो डी तक जाने के लिए तो अभी भी वही शॉर्टेस्ट पाथ रहेगा नाइनटीन। ओके, फिर बात करते हैं हम यहाँ पे ई तक पहुँचना है, यहाँ से जाएँगे ई तक, वही ट्वेंटी वन आएगा, तो ये ट्वेंटी वन हो जाएगा। फिर छोटा ये है फिक्स हो जाएगा, ए फिक्स हो गया, बी सी डी भी फिक्स हो गया, ई फिक्स नहीं हुआ, F G H and I. अब यहाँ से जाने के लिए यहाँ तक आपको ट्वेंटी वन वाला ही देखना पड़ेगा, और कोई देखो अगर आप यहाँ से चले ऐसे क्या हो जाएगा, eight plus seven plus two plus four plus ten, yes of course बड़ा है ट्वेंटी वन से। अगर आप ऐसे चलने की कोशिश करेंगे उन्नीस प्लस नौ, यहाँ से क्या हो जाएगा ये नाइनटीन प्लस नाइन ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो छोटा कौन सा रहेगा, सबसे छोटा ट्वेंटी वन वाला रहेगा। आप ऐसे चलो eight plus one nine plus two eleven और टेन ट्वेंटी वन, ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन हो जाएगा। अब ये जाके फिक्स हो गया। तो ए टू बी के बीच की डिस्टेंस अगर मैं मिनिमम की बात करता हूँ तो वो ट्वेंटी वन होगी और पाथ हो जाएगा आपका आ, पाथ ये वाला A H, minimum path A H G F E, क्या हो जाएगा A H G F, this is the minimum path और ये मिनिमम डिस्टेंस हो जाएगा। ऐसे आप करके इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। अब ये जो है सेम है, टाइप से आप इसका भी सॉल्यूशन कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझा दिया है। इसमें बस ध्यान ये रखना है कि डायरेक्शन दे रखी है, आप इधर उधर नहीं जा सकते। सेम वही डायरेक्शन देने से क्या हो गया, क्या फ़र्क पड़ गया, एक एक ही बात है। तो जो इसका आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। बेसिकली बुक का एग्जाम्पल ही है ये, तो बुक का जो एग्जाम्पल है मैं आपको बता देता हूँ। पेज नंबर 265 जो है उसमें जेपीएच बुक है हिंदी मीडियम की, Discreet Mathematics, उसके अंदर एग्जाम्पल है और ये बेसिकली आपको मिल जाएगा। इसका, इसका जो शॉर्टेस्ट पाथ आएगा ना, A to C to E to G, और मिनिमम आएगा सेवन, तो आप कर सकते हैं। एक और question same as it is है, ये भी एग्जाम्पल है बुक का, एग्जाम्पल सेकंड, और ये बेसिकली इसमें जो पाथ आएगा वो A to C to B to D E and F, minimum जो आएगा वो थर्टीन आएगा इसके अंदर। ये भी बुक का एग्जाम्पल है, पेज नंबर 264 पे present, this is page number. इस टाइप से हमने यहाँ पे डिस्क्रीट के सारे जो क्वेश्चंस हैं उनको बिल्कुल इजीली डिस्कस किया है। I hope आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.